हेलो नमस्कार student, welcome to innovationstudy channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि अपन ने संजीव मॉडल, अ, sanjiv desk work को हमने शुरू कर रखा था। इसमें चार Model Paper हमने कंप्लीट कर लिए हैं साइंस में, मैथ में संजीव और आपकी एक्सीलेंट दोनों ही पूरी, अ, संजीव पूरी हो गई, एक्सीलेंट लास्ट एक क्लास बची है पांचवें Model Paper की, वो हो जाएगी। इसके बाद में मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न करने वाले हैं, जो एक चैप्टर हार्ड चैप्टर है उनका रिवीजन करेंगे अच्छे से, तो वो भी आप क्लास देखते रहें एग्जाम तक। जब तक आपका एग्जाम नहीं होता जब तक अपन छोड़ेंगे नहीं। पांचवा Model Paper आज लेके आए हैं, इस क्लास में पांचवा Model Paper पूरा कर लेंगे। देखिएगा आज की क्लास में पहला प्रश्न आपके पास में रहेगा। अगर कोई विद्यार्थी चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो पास में बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें ताकि प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज की क्लास का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन जैव अनमीनीकरण पदार्थ है? अनमीनीकरणीय पदार्थ कौन सा पदार्थ होता है? वे पदार्थ जो प्रकृति में लंबे समय तक बना रहता है और उसको विघटित करना आ, बहुत हार्ड काम होता है, वो कभी ख़त्म नहीं होता और वो क्या है, वायुमंडल को या पृथ्वी को नुकसान पहुंचाता है, तो वो अनमीनीकरणीय पदार्थ होता है। तो उसमें से कागज, कागज तो कुछ टाइम के बाद में जैसे आप धरती पर डाल दो कुछ टाइम के बाद में गल जाएगा, सूती कपड़ा भी गल जाएगा, लकड़ी में दीमक लग जाएगी वो भी क्या है खत्म हो जाएगी, मिट्टी बन जाएगी। लेकिन प्लास्टिक की थैलियाँ है ना, प्लास्टिक की थैलियाँ बहुत लंबे समय तक बनी रहती है, उसे विघटित नहीं किया जा सकता और ये वायुमंडल को प्रदूषित भी करते हैं, धरातल को प्रदूषित करते हैं, धरती को नुकसान पहुंचाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी आपके पास में राइट हो जाएगा, प्लास्टिक की थैलियां, ऑप्शन नंबर सी। नेफ्थलीन की गोलियां बनाई जा सकती हैं, किससे बनाई जा सकती है नेफ्थलीन की गोलियां? ऑप्शन नंबर कोलतार से, कोयले से, ठीक है, कोयला गैस से, कॉक से। जो नेफ्थली, नेफ्थलीन की गोलियां बनाई जा सकती है कोलतार से बनाई जा सकती है, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, ईंधन के ऊष्मीय मान का मात्रक है। ईंधन के ऊष्मीय मान का मात्रक क्या है? प्रश्न संख्या तीन, तीन में आपके पास में किलो केजी प्रति किलो जूल प्रति केजी ये हो जाएगा, सॉरी इसमें है किलो जूल प्रति केजी, तो ऑप्शन नंबर ए इसमें राइट हो जाएगा, किलो जूल प्रति केजी उस ईंधन के ऊष्मीय मान का मात्रक होता ही। नेक्स्ट प्रश्न सत्य और असत्य आपको बताना है। जैसे कि प्रश्न संख्या चार आपको दिखाई दे रही है, इसमें बताना है टी सत्य होगा तो टी भरना है कोष्टक में, असत्य तो भरना है। भ्रूण एक एकल कोशिका का बना होता है, भ्रूण एक एकल कोशिका का बना होता है, ये बात असत्य है। भ्रूण एक एकल कोशिका का नहीं बना होता, इसलिए यहाँ पे एफ आएगा।
वृषण एस्ट्रोजन हार्मोन स्रावित करता है। वृषण एस्ट्रोजन हार्मोन स्रावित करता है, ये बात सत्य है या असत्य है? वृषण एस्ट्रोजन हार्मोन स्रावित नहीं करता, ये बात असत्य है। भूकंप की भविष्यवाणी की जा सकती है। भूकंप की भविष्यवाणी, भूकंप की भविष्यवाणी की जा सकती है, ये किसी को नहीं पता चलता। अगर पता चलता तो क्या है, अभी जो आ, हमारे पड़ोसी देश में क्या नाम है उसका, नाम भूल गया मैं, उसमें भूकंप आया था तो वहाँ पे इतनी जान की हानि नहीं होती। तो भूकंप की अगर भविष्यवाणी की जा सकती है तो सभी लोग घर से बाहर आ जाते हैं। भूकंप की भविष्यवाणी कभी नहीं की जा सकती। बारिश की मौसम के बारे में बताया जा सकता है, लेकिन भूकंप के बारे में कुछ भी नहीं बताया जा सकता। अंदरूनी हलचल होती है। निरापद दियासलाई की तिल्ली के सिरे पे लग, लगने वाले दो रसायनों के नाम लिखिए। दियासलाई जैसे माचिस की तिल्ली होती है, उस पर लगने वाले दो रसायनों के नाम बताने आपको। तो इसमें प्रश्न संख्या सात का जो राइट आंसर है वो आपके सामने इस प्रकार से आ जाएगा। एंटीमीन, एंटीमनी कलर ले लेता हूं यहाँ से, मार्कर ले लिया है। एंटीमनी ट्राइसल्फाइड और potassium chloride, chlor, chlorate, potassium chlorate और एंटीमनी ट्राइसल्फाइड, ये दो रसायन लगे होते हैं। Is that clear? Next प्रश्न पे चलते हैं। निषेचन किसे कहते हैं? निषेचन किसे कहते हैं? शुक्राणु तथा अंडाणु का संलयन निषेचन कहलाता है। शुक्राणु तथा अंडाणु का संलयन निषेचन कहलाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, लड़की या लड़के के निर्धारण के लिए क्या माँ उत्तरदायी है? क्या माँ उत्तरदायी है, ये आपको बताना है। लड़की व लड़के के निर्धारण पिता के लिंग गुणसूत्र द्वारा होता है, उसमें माँ उत्तरदायी नहीं होती है। लेकिन हमारे समाज में जो भ्रांति फैली हुई है वो माँ पे ही थोपा जाता है कि इसके तो तीन लड़कियाँ हो गई, इसके चार लड़कियाँ हो गई, कोई लड़का नहीं हो, कोई लड़का नहीं हो रहा इसके। तो वो भ्रांति है एक तरीके से। आप पढ़े लिखे समाज में हो, आप पढ़े लिखे हो, आपको मालूम होना चाहिए कि उसके लिए लड़की का जन्म होगा या लड़के का जन्म होगा, उसके लिए पिता ही जिम्मेवार होगा, पिता का ही गुणसूत्र इसमें शामिल होगा। Is that clear? Next प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, कांच की छड़ को रेशम से रगड़ने पर कांच की छड़ पर आवेश उत्पन्न होता है, यह विद्युत आवेश क्या कहलाता है? यह विद्युत आवेश क्या कहलाता है? तो देखिएगा, जब कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है तो उसमें आवेश उत्पन्न हो जाता है।
कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ने पे कांच की छड़ पर धन आवेश उत्पन्न हो जाता है तथा यह आवेश स्थैतिक आवेश कहलाता है। तथा यह आवेश कौन सा आवेश कहलाता है? स्थैतिक आवेश कहलाता है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या ग्यारह, चंद्रमा की कलाओं से आप चंद्रमा की कलाओं से क्या आशय है? तो पूरे माह तक दिखाई देने वाले चंद्रमा के पर, प्रदीप्त भाग की विभिन्न आकृतियों को चंद्रमा की कलाएं कहते हैं। पूरे माह तक दिखाई देने वाले चंद्रमा के प्रदीप्त भाग की विभिन्न आकृतियों को चंद्रमा की कलाएं कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, विषाणु या वायरस, विषाणु या वायरस क्या है समझाइए। विषाणु या वायरस क्या है समझाइए। तो प्रश्न संख्या बारह में आंसर हो जाएगा, विषाणु या वायरस क्या है? अति छोटे सूक्ष्म जीव हैं, किंतु ये अन्य सूक्ष्म जीवों से भिन्न है। ठीक है, ये केवल परपोषी में ही गुणन करते हैं, अर्थात ये जीवाणु पौधे अथवा जंतु कोशिका में गुणन करते हैं। कुछ सामान्य रोग जैसे यहाँ पे है जुकाम, इन्फ्लुएंजा यानी फ्लू या खांसी आदि विषाणु द्वारा होते हैं। कुछ विशेष रोग पोलियो या खसरा द्वारा आदि के कारक भी विषाणु होते हैं। नेक्स्ट पे इसको जैसे आप मैं पढ़ रहा हूँ इसमें थोड़ा सा कम समझ में आता है तो आप रोग के अपने हिसाब से आप पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, बहुलक किसे कहते हैं? बहुलक किसे कहते हैं? दो पादप बहुलकों के नाम बताइए। दो पादप बहुलकों के नाम बताने हैं तो बहुलक किसे कहते हैं? बहुलक इसे अंग्रेजी में पॉलीमर कहते हैं, जिसका आशय है अनेक इकाई। जैसे मैथ में बहुलक आता है तो सबसे अधिकतम बारंबारता होती है वही बहुलक आता है, जो ज्यादा रिपीट होता है वही बहुलक होता है। अतः बहुलक वह पदार्थ है जो बहुत सी छोटी इकाइयों को दोहराने से बनता है। प्रकृति में पाए जाने वाला कपास कपास भी एक बहुलक है। प्रकृति में पाए जाने वाला कपास भी एक बहुलक है, इसे सेलुलोज भी कहते हैं। यह ग्लूकोज की कई इकाइयों से बना होता है। दो पादप बहुलक जैसे कपास, सेलुलोज और स्टार्च, ये इसके एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं, आपको इसमें मिलान करना है।
जैसे समूह फर्स्ट और समूह सेकंड का आपस में मिलान करना है तो प्रवासी पक्षी साइबेरियन सार्स, प्रवासी पक्षी कौन है? साइबेरियन सार्स है। और संकटापन्न स्पीसीज, संकटापन्न स्पीसीज में कौन आएगा? बाघ में दिन प्रतिदिन कमी आ रही है। विलुप्त स्पीसीज जैसे बोलें कि डायनासोर्स, मैंने पीछे भी एक एग्जाम्पल दिया था डायनासोर्स का कि हजारों लाखों करोड़ों साल पहले डायनासोर्स लुप्त हो गया था। विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज भारतीय विशाल गिलहरी, विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज में आएगा भारतीय विशाल गिलहरी। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह। इसमें सत्य और असत्य पे बताना है, सत्य और असत्य पे टिक करना है। जैसे कोयला एक जीवाश्म ईंधन नहीं है, कोयला एक जीवाश्म ईंधन नहीं है, नहीं है, ये कोयला एक जीवाश्म ईंधन है ये बोल रहा है, नहीं है तो ये बात असत्य है, नहीं है ये बोल रहा है, ये बात असत्य है भी। कोक एक कठोर सरंध्र और काला पदार्थ होता है, कोक, कोक एक कठोर सरंध्र और काला पदार्थ होता है, ये बात एकदम सही है। कोक काला होता है, कठोर होता है, सरंध्र पदार्थ होता है। इसमें कोलतार एक सुगंधित काला गाढ़ा द्रव होता है, कोलतार एक सुगंधित काला गाढ़ा द्रव होता है, सुगंधित नहीं होता कोलतार, ये बात होगी असत्य। नेक्स्ट पे मिट्टी का तेल स्टोव, लैंप, जेट वायुयान के लिए ईंधन के रूप में काम में लिया जाता है, तो ये बात सही हो गई, सत्य है। मिट्टी का तेल है वो लैंप में, स्टोव में और वायुयान के ईंधन के रूप में भी इसका प्रयोग किया जाता है, ये बात सत्य है। बहुकोशिकीय तथा एक कोशिकीय जीवों में अंतर बताइए, आपको दोनों में डिफरेंट करना है। प्रश्न संख्या कौन सी है? सोलह है। इसमें देखते हैं बहुकोशिकीय जीव वे जीव जिनका शरीर एक से अधिक कोशिकाओं का बना होता है बहुकोशिकीय जीव कहलाते हैं। सभी बहुकोशिकीय जीव जीवन प्रारंभ, सभी बहुकोशिकीय जीवन का प्रारंभ एक कोशिका से ही करते हैं। पहले एक कोशिका ही उत्पन्न होती है, इसके बाद में बढ़ती जाती है। जो एक निश्चित अंडा है, निषेचित सॉरी जो एक निषेचित अंडा है, निषेचित अंडा गुणन करता है तथा वृद्धि और परिवर्तन के साथ या परिवर्तन के साथ साथ कोशिकाओं की संख्या भी बढ़ती है। पहले तो एक ही कोशिका जन्म लेती है, इसके बाद में क्या है, धीरे धीरे उसमें कोशिकाओं की संख्या बढ़ती जाती है, वो तो बहुकोशिकीय जीव कहलाते हैं। और एक कोशिकीय जीव, एक कोशिकीय से बने जीव एक कोशिकीय जीव कहलाते हैं, या एक कोशिका से बने जीव एक कोशिकीय कहलाते हैं। ये जीव एक ही कोशिका में वे सभी क्रियाएं करते हैं जो बहुकोशिकीय जीव अपनी अनेक कोशिकाएं से करते हैं। ये जो एक कोशिकीय जीव होते हैं वो आ, वे सारे कार्य वो अपनी एक कोशिका से करते हैं, जबकि बहुकोशिकीय अपनी सभी कोशिकाओं से वे कार्य करते हैं, जबकि एक कोशिका जीव अपनी एक कोशिका से ही कर देते हैं अपना काम। नेक्स्ट प्रश्न संख्या है आपके सामने सतारह। सत्रह प्रश्न संख्या है, इसमें आपसे बोला गया है बल द्वारा उत्पन्न किए जा सकने वाले चार प्रमुख प्रभाव बताइए। क्या प्रभाव हो सकते हैं? बल, बल आप देखें एकांक क्षेत्र पर लगाने वाला धक्का क्या कहलाता है? बल कहलाता है। तो बल किसी वस्तु को विराम अवस्था से गति में ला सकता है तथा गतिशील अवस्था को विराम अवस्था में ला सकता है। जब कोई गतिशील वस्तु है, इस पे आप रोकने की कोशिश करेंगे, उस पर बल लगाएंगे तो वो रुक जाएगी। अगर कोई विराम अवस्था में है तो उसको धक्का मारेंगे वो चलना शुरू हो जाएगी। बल गतिशील वस्तु की चाल में परिवर्तन कर सकता है, बल गतिशील वस्तु की दिशा में परिवर्तन कर सकता है, बल वस्तु की आकृति में परिवर्तन कर सकता है। किसी ऐसी पतली हल्की वस्तु को आपने धक्का दे दिया, क्या वो उसकी आकृति में चेंज हो जाएगा कई बार। बल इसमें से कुछ अथवा सभी प्रभावों को उत्पन्न कर सकता है। Is that clear? Next प्रश्न है प्रश्न संख्या 18, स्थैतिक घर्षण और सीमांत घर्षण के बारे में आपको बताना है। स्थैतिक घर्षण किसे कहते हैं, सीमांत घर्षण किसे कहते हैं, अच्छे से पढ़ने वाले हैं, देखिएगा। स्थैतिक घर्षण, यदि बल लगाने पर किसी वस्तु में गति उत्पन्न नहीं होती तो इसका अर्थ यह है कि यहाँ पे कोई समान तथा विपरीत बल उत्पन्न हो गया, जो इस अवस्था में बल स्थैतिक घर्षण कहलाता है। जैसे अपन किसी वस्तु पे बहुत ज़्यादा बल लगाते हैं, फिर भी वस्तु चल चलती नहीं है, हिलती नहीं है, उसकी गति में कोई परिवर्तन नहीं होता है या उसकी स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं होता है, तो ये अपन यहाँ पे मानते हैं कि वहाँ पे कोई ना कोई स्थैतिक घर्षण उत्पन्न हो गया है जो कि हमारे बल का विरोध कर रहा है, जो कि हमारे बल का विरोध कर रहा है। जैसे जैसे लगाए गए बल का मान बढ़ता है तो स्थैतिक घर्षण भी बढ़ता जाता है। अपन और बल लगाने की कोशिश करते हैं, और जोर लगाते हैं, और जोर लगाते हैं, तो वो क्या स्थैतिक घर्षण और अपना पावर तेज करता है, और अपना पावर तेज करता है, तो वो हिलता ही नहीं है। तो वो हो गया स्थैतिक घर्षण।
सीमांत घर्षण, यदि हम लगाए गए बल को बढ़ाए बढ़ाते जाएं तो घर्षण बल एक सीमांत मान तक बढ़ता है। इस सीमांत मान को सीमांत घर्षण कहते हैं। इस अवस्था में वस्तु क्षैतिज सतह पे सरकने वाली ही होती है। सीमांत घर्षण होता है कि उसकी कोई एक लिमिटेशन होती है। अपन बहुत ज्यादा बल लगा दें, बहुत ज्यादा बल लगा दें, उस कंडीशन में क्या है, एक ऐसी कंडीशन आती है कि वस्तु हिलने ही वाली होती है और उस बल की जो घर्षण बल है उसकी सीमा खत्म हो चुकी है। थोड़ा सा बल और लगा दें तो वस्तु हिल जाएगी। वैसे कहते हैं ना, कई बार अपन किसी वस्तु को धक्का देते हैं, किसी गाड़ी को, ट्रैक्टर को, बस को, ट्रक को धक्का देते हैं तो बहुत बल लगाते हैं लेकिन वो हिलता नहीं है। लेकिन बाद में अपन कहते हैं कि यार थोड़ा सा धक्का और लगाते थे और जोर लगा के ही ऐसे बोल के जोर लगाते हैं, तो एक कंडीशन ऐसी आती है कि जहां पे जो घर्षण बल होता है नीचे की तरफ उसको पीछे की तरफ खींचता है, वो क्या है नष्ट होने वाला ही होता है कि गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, वो गाड़ी चलना शुरू कर देगी वहां से, ठीक है। तो वो होता है सीमांत घर्षण। और स्थैतिक घर्षण, उसमें अपन बल लगाएं लेकिन उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता, वो होता है स्थैतिक घर्षण। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या 19, दोलन गति तथा आवृत्ति को समझाइए। दोलन गति एक तो होती है दोलन करना, जैसे घड़ी में पेंडुलम होता है, एक आवर्ती गति होती है, उसमें दोनों में डिफरेंट बताना है। दोलन गति, दोलन गति हम जानते हैं कि किसी वस्तु का बार बार इधर उधर गति करना, कंपन करना, इस गति को दोलन गति कहते हैं। घड़ी का जो पेंडुलम होता है, मान लेते हैं ये पेंडुलम है, यहां से निश्चित टाइम अंतराल है, यहां तक जाएगा, वापिस आएगा, यहां तक जाएगा, ऐसे ऐसे ऐसे, इनके बीच में दोलन करता रहता है, डुलता रहता है, उसे दोलन गति कहते हैं। आवर्ती गति प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या को, को दोलन की आवृत्ति कहते हैं। आवृत्ति का माप हर्ट्ज एच जेड से इसको रिप्रेजेंट किया जाता है, यानी एक सेकंड में कितने दोलन हुए वो इसकी क्या कहलाती है, आवृत्ति कहलाती है। प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या को क्या कहते हैं, एक सेकंड में कितने दोलन हो गए वो उनकी संख्या क्या कहलाती है, आवृत्ति कहलाती है। इसको अपन एच जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, हर्ट्ज इसकी इकाई होती है आवृत्ति की। आवृत्ति की इकाई, ऐसे प्रश्न भी आ सकता है कि आवृत्ति की इकाई क्या होती है, एच जेड हर्ट्ज होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, अपने आसपास उपलब्ध किन्हीं चार धातुओं द्वारा विद्युत लेपित वस्तुओं की सूची बनाइए। अपने आसपास उपलब्ध किन्हीं चार धातुओं द्वारा चार धातुओं द्वारा विद्युत लेपित वस्तुओं की सूची आपको बनानी है। जैसे जैसा कि आपको यहाँ से दिखाई दे रहा है, स्नान स्नान घर के टोंटे, गैस बर्नर तथा साइकिल के रिम आदि पर क्रोमियम का लेपन किया जाता है ताकि उस पर जंग न लगे, ताकि उस पर जंग न लगे। आभूषण बनाने वाले सस्ती धातुओं पे चांदी तथा सोने का विद्युत लेपन करते हैं ताकि वो चमके। लोहे के ऊपर टिन का विद्युत लेपन करते हैं ताकि उस पर जंग न लगे। बाल्टी लोहे की बाल्टी या लोहे की बाल्टी पे जिंक की परत निक्षेपित कर, की जाती है ताकि उसमें पानी डालने से उसमें जंग न लगे। और रसोई के बर्तन आदि, रसोई के बर्तन पे भी पॉलिश होती है एक तरीके से, हैं, ताकि वो खराब न हो, उसमें रखा हुआ खाना खराब न हो। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। तारामंडल, तारामंडल अरसा मेजर के बारे में आप क्या जानते हैं? तारामंडल अरसा मेजर के बारे में आप क्या जानते हैं? प्रश्न संख्या आ जाती है आपके सामने 21। अरसा मेजर, अरसा मेजर क्या है? यह तारामंडल एक विख्यात तारामंडल है जो हम गर्मियों में रात्रि में प्रथम पहर में देख सकते हैं। यह तारामंडल big drip, big dipper, great bear अथवा सप्तऋषि भी कहलाता है। इसमें सात सुस्पष्ट तारे होते हैं। यह बड़ी कलछी अथवा प्रश्न चिन्ह जैसा होता है। इस कलछी की हत्ती में तीन तथा कटोरी में चार तारे होते हैं। इसमें सप्तऋषि मंडल के बारे में आपको बताया गया है। सप्तऋषि मंडल की जो आकृति होती है उसके बारे में बताया गया है। प्रश्न संख्या 22, निम्न पर अपने शब्दों में एक एक पैराग्राफ खींचिए। मिट्टी तैयार करना और बुआई करना। चलिएगा इस पे करते हैं अपन। जैसे एक एक पैराग्राफ लिखना है इस पे। मिट्टी तैयार करना, इसके लिए भूमि की मिट्टी को उल्ट पलट कर पोलो करते हैं। जैसे कहते हैं ना, जब हमारे अब गेहूं बोई गई है, सरसों बोई गई है, चना बोया गया है, इसकी कटाई होने के बाद में जमीन को अच्छे गहरे, जमीन की गहरी जोताई की जाती है ताकि उसके अंदर जो हुमस है वो निकल जाए और नीचे की मिट्टी बाहर आ जाए, ऊपर की मिट्टी नीचे चली जाए। इससे भूमि, इससे जड़ें भूमि की गहराई तक जा सकती हैं। मिट्टी को पोला किया जाता है बाँध करके, कल्टीवेटर से, ट्रैक्टर से, पहले ऊँट बैलों से की जाती थी, लेकिन आजकल ट्रैक्टर से की जाती हैं। यह प्रक्रिया जुताई कहलाती है, यानी मिट्टी की जुताई की जाती है। इसे हल चलाकर करते हैं। ढीली मिट्टी के छिद्रों में उपस्थित वायु से फसल के पौधों की जड़ श्वसन के लिए पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन भी प्राप्त कर लेती हैं। पोली मिट्टी मिट्टी में रहने वाले केंचुओं और सूक्ष्म जीवों को वृद्धि करने में सहायता प्रदान करती है। मिट्टी को उल्टने पलटने तथा पोला करने से पोषण पदार्थ ऊपर आ जाते हैं, जिनका उपयोग पौधे आसानी से कर लेते हैं। जैसे नरमे की बिजाई, कपास की बिजाई होती है, उस टाइम उसके बीच में जैसे अपन आम भाषा में बोलें तो तिरफाली या उसके बीच में से आ, किसी ऊँट से या ट्रैक्टर से हल निकाले जाते हैं, ताकि क्या है नरमे या कपास की जड़ें गहराई तक चली जाए और इसमें घास दब जाए, यानी खरपतवार नष्ट हो जाए। और आ, इससे कई फायदे होते हैं। पानी उसमें लगाते हैं तो गहराई तक पानी चला जाए, मिट्टी पोली हो जाए, जिससे कि पौधे की जड़ें हैं वो श्वसन का कार्य शुरू कर दे। नीचे जो केंचुए हैं वो भी अपना श्वसन कार्य शुरू करें, उनको भी श्वसन मिले। इस प्रकार से बुआई। नेक्स्ट है बुआई। फसलों के पौधे उगाने के लिए खेत की मिट्टी के बीज डालने की प्रक्रिया को बुआई कहते हैं। पहले हमने जोताई की, इसके बाद में पानी लगाया, पानी लगाने के फिर बाद में फिर क्या है इसकी जोताई की, और फिर इसके बाद में आ, मिट्टी में नमी हिसाब से नमी रहती है ना, उसके बाद में उसकी बुआई की जाती है। यानी उसके अंदर मिट्टी के अंदर बीज डालने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, बुआई कहते हैं। खेतों में बुआई के दो तरीके हैं, परंपरागत औजार द्वारा, यह कीप के आकार का होता है, बीजों को कीप के अंदर डालने से यह एक पर दो या तीन नुकीले सिरे वाले पाइपों से गुजरने पर ये मिट्टी के भेद कर बीज का स्थापित कर देते हैं। यानी जैसे हल चलाकर मशीन के द्वारा की जाती है आजकल तो। पहले पहले की प्रक्रिया मैं बताऊं, इस प्रकार की एक कीप होती थी, इससे यहाँ से एक पाइप निकाल दिया, ठीक है, एक पाइप यहाँ से आ गया, और एक पाइप यहाँ से आ गया, ऐसी आकृति का होता है। इसके अंदर बीज डाला जाता है तो वो बीज है, इसके अंदर मान लेते हैं तीन चार बीज एक साथ में छोड़े जाते हैं, तो एक दो बीज तो इसके अंदर आ गए, एक दो बीज इसके अंदर आ गए, इसके एक दो बीज इसके अंदर आ गए, ऐसे बीज डिवाइडेशन होके नीचे फिर तीन पाइप लगे होते हैं। एक ये हल हो गया इसके अंदर चला गया, एक हल ये हो गया इसके अंदर चला गया, और एक हल ये हो गया ये इसके अंदर चला गया। इस प्रकार से ये तीन हलों के अंदर एक ही हाथ से बीज डालते थे। लेकिन आजकल तो टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी आ गई है, मशीनें ऐसी आ गई जो अपने आप जितनी मात्रा हमें डालनी है एक बीघे में, एक किले में, उतना ही बीज डालती है। बस मशीन को मानना है एकदम फिक्स कि हमें एक किलो बीज डालना है तो एक किलो ही बीज डालेगी। एक होती है सीड ड्रिप द्वारा। जैसे सीड ड्रिप क्या होती है, जहाँ पे पानी की कमी होती है वहाँ पे क्या है, पहले से ही खेत के अंदर ऐसे पाइपें डाल दी जाती हैं, पाइपें डाल दी जाती हैं, तो इस पे यहाँ पे छिद्र होते हैं, फिर इन पाइपों में पानी छोड़ दिया जाता है एक दिन या दो दिन, तो वो क्या है अपना जहाँ जहाँ छिद्र होगा वहाँ अपना अपना एरिया वो कवर कर लेंगे। ये इतना गिल्ला हो गया, ये इतना गिल्ला हो गया, ये इतना गिल्ला हो गया, ये इतना, इस प्रकार से। इसके बाद में थोड़ा सा फरकाला होने के बाद में, यानी थोड़ी सी नमी सोखने के बाद में उसके अंदर क्या है बीज डाल दिए जाते हैं। जहाँ जहाँ नमी हुई है वहाँ पे उसके अंदर क्या है अपने हाथ से बीज डाल दिए जाते हैं। वो होती है सीड ड्रिप द्वारा। जैसे सीड ड्रिप नामक बीज बोने के यंत्र में बुआई की जाती है, इसके द्वारा बीजों को समान दूरी पर गहराई गहराई बनी रहती है। बीजों की गुणवत्ता तथा बीज बोने का तरीका दोनों ही फसल उप, उपजाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। Is that clear? चलिएगा नेक्स्ट है सिंचाई किसे कहते हैं। जल संरक्षित करने वाली सिंचाई की दो विधियां, मैंने तो एक ड्रिप वाली बता दी, वही है। तो सिंचाई उचित समय पर विभिन्न अंतराल पर खेत में जल देना ही सिंचाई कहलाती है। जब फसल जल मांगती है उस टाइम जल फसल को देना, खेत में पानी लगाना ही सिंचाई कहलाती है। जल संरक्षण करने वाली विधियां, एक तो छिड़काव यानी इसको फुहारा पद्धति भी कहते हैं। इस विधि का उपयोग एस समतल भूमि के लिए किया जाता है जहां पे जल कम मात्रा में उपलब्ध होता है। जैसे टीबे धोरे होते हैं, ऐसे उबड़ खाबड़ जमीन होती है, उस पे पानी तो क्यारी से अपन दे नहीं सकते। क्यारी से पानी कैसे देंगे, ऊंचा पानी चढ़ेगा नहीं, तो वहां पे अपन क्या कर देते हैं, फुहारा लगा देते हैं। फुहारा आप जानते हैं, जैसे ऐसे पाइप लगा होता है, कोई बड़ा पाइप होता है, तीन इंची, चार इंची पाइप, पाँच इंची, उस पे जगह जगह पे जैसे बीस फुट पे एक फुहारा हो गया, इधर बीस फुट पे एक फुहारा हो गया, तो ये दस फुट अपना एरिया दस फुट कवर कर लेगा, ये भी अपना दस फुट एरिया कवर कर लेगा। फिर आगे एक पाइप जुड़ा रहता है, उस पर भी एक फुहारा लगा रहता है, ये भी दस फुट कवर कर लेगा। ऐसे ऐसे करके क्या है, ऐसे ऐसे करके अपन उसमें फुहारा पद्धति से क्या है, उसमें जल दे सकते हैं। Is that clear? देखिएगा आगे, देखो पाइपों के ऊपरी सिरे पर घूमने वाले नोजल लगे होते हैं। ये पाइप निश्चित दूरी पर मुख्य पाइप से जुड़े होते हैं। जब पंप की सहायता से जल मुख्य पाइप में भेजा जाता है तो घूमते हुए नोजल से बाहर निकलता है, जल बाहर निकलता है। इसका छिड़काव पौधे पर इस प्रकार होता है जैसे वर्षा होती रहती है। छिड़काव बलुई मिट्टी के लिए अत्यंत उपयोगी है। टीबों में मैंने बोला रेगिस रेतीली मिट्टी में ये छिड़काव उपयोगी होता है, क्योंकि क्यारी से अपन रेतीली मिट्टी में पानी देना बहुत ही हार्ड काम होता है, बहुत पानी चाहिए, फिर समतल भूमि भी चाहिए, तो वहां पे फुहारा पत्ती उपयुक्त रहती है। उन पे एक ऐसे नोजल लगा रहता है जो क्या है पानी को खिंडा खिंडा के ऐसे छिड़काव के द्वारा जैसे बारिश होती है वैसे पानी को छोड़ता है। ड्रिप तंत्र, इस विधि में जल बूंद बूंद करके पौधे की जड़ों में गिरता है। फलदार पौधे बगीचों व वृक्षों के पानी देने का यह सर्वोत्तम तरीका है। इसमें पौधों को बूंद बूंद करके जल प्राप्त होता है। इस विधि में जल बिल्कुल व्यर्थ नहीं होता, जितना चाहिए उतना ही मिलता है पौधों को, और जिस पौधे को चाहिए उतना ही मिलता है, बाकी खाली जगह पे जल नहीं जाता। नेक्स्ट प्रश्न है तेईस नंबर प्रश्न, यदि निम्नलिखित धातुओं की कॉपर सल्फेट विलयन के साथ कोई अभिक्रिया होती है तो उन्हें बताइए। कॉपर और जिंक, कॉपर सल्फेट विलयन के साथ कोई अभिक्रिया होती है तो उन्हें बताइए। पहला कॉपर और जिंक के साथ में बताना है, तो देखिएगा पहला कॉपर धातु की स्वयं की अपने लवण के विलयन कॉपर सल्फेट विलयन के साथ कोई अभिक्रिया नहीं होती। जिंक के साथ में देखते हैं, जिंक धातु कॉपर धातु से अधिक प्रभाव अभिक्रियाशील होती है। जिंक धातु कॉपर धातु से अधिक अभिक्रियाशील होती है, इसलिए वह कॉपर सल्फेट के विलयन में कॉपर धातु को विस्थापित कर देती है। इस प्रक्रिया के दौरान कॉपर सल्फेट का नीला रंग उड़ जाता है। Copper sulphate C U S O four plus में जड़न जिंक की आपस में अभिक्रिया होगी तो जिंक सल्फेट बनेगा, जड़न एस ओ फोर बनेगा, और सी यू सी you copper है वो क्या है अलग प्राप्त हो जाएगा। Is that clear? Copper C U S O four copper sulphate की जिंक के साथ में अभिक्रिया होने से जिंक सल्फेट बनता है, कॉपर अलग प्राप्त होता है। प्रक्रिया के दौरान कॉपर सल्फेट का नीला रंग उड़ जाता है।
नेक्स्ट प्रश्न पढ़ते हैं, पदार्थ ए तथा बी की अभिक्रिया में सल्फर डाइऑक्साइड गैस बनती है जिसे जल में विलय करने पर सी प्राप्त होता है। पदार्थ ए, बी तथा सी का नाम लिखते हुए अभिक्रिया का रासायनिक समीकरण दीजिए। अभिक्रिया का आपको रासायनिक समीकरण देना है। देखते हैं, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है, पदार्थ ए सल्फर हो गया, पदार्थ बी ऑक्सीजन हो गया, पदार्थ सी सल्फ्यूर सल्फ्यूर अम्ल हो गया, सल्फ्यूरस अम्ल हो गया। तो सल्फर प्लस में ऑक्सीजन मिलके सल्फर डाइऑक्साइड बनाते हैं, SO2 बनाते हैं। फिर SO2 की अभिक्रिया H2O जल के साथ में कराने से H2SO3 sulphuric अम्ल बनता है, सल्फ्यूरिक अम्ल बनता है H2SO3, sulphuric अम्ल बनता है। Is that clear? A sulphur था, बी ऑक्सीजन था, सी सल्फ्यूरिक अम्ल था। तो सल, सल्फर और ऑक्सीजन की अभिक्रिया कराने से सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड की अभिक्रिया जल के साथ में H2O के साथ में कराने से H2SO3 बनता है, H2SO3 बनता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है चौबीस नंबर। यह दर्शाने के लिए कि आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब एक ही तल में होते हैं, चित्र दर्शाइए। ये तो प्रश्न काफी बार आ चुका है, याद हो गया होगा। एक ही तल में होते हैं, जैसे आपतित किरण, मैं थोड़ा सा ऊपर और कर दूं, आपतित किरण है, जैसे ये आपतित किरण है और आपतन कोण आई हो जाएगा, ये यहाँ पे कोई समतल है, इस पे आपतन कोण आई और ये हमारे पास में परावर्तित किरण है, वापस जाने वाली परावर्तित किरण है, और ये अभिलंब हो गया एन वाला, अभिलंब एन। आपतन कोण, जैसे अपन कहें आपतित किरण ए ओ, परावर्तित किरण एफ ओ और अभिलंब एन ओ एक ही तल में होते हैं। आप, आप, आपतन कोण आई और परावर्तन कोण आर बराबर होते हैं। ऐसे बनाना है, ऐसे कोई जरूरी नहीं कि इस प्रकार से ही बनाओ, आप ऐसे बना सकते हैं। ये कोई सतह हो गई, इस पे आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब, अभिलंब एक ही तल में होते हैं तीनों। जैसे आपने कह दिया ए ओ बी सी, ठीक है, आपतन कोण आई, परावर्तन कोण आर, बस ऐसे डायग्राम बना सकते हैं नॉर्मल। इसको लिख सकते हैं आप आपतित किरण, ये परावर्तित किरण और ये अभिलंब नाम लिख देना और ये समतल दे देना, ठीक है, ये आपका समतल हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं।
सड़क दुर्घटना से बचाव के कोई दो उपाय बताने, तो ये तो सभी जानते हैं, नॉर्मल हो गया। वाहन चलाते समय हेलमेट लगाएं, सीट बेल्ट लगाएं। जब बाइक चला रहे हैं तो हेलमेट लगा लें और जब गाड़ी चला रहे हैं तो सीट बेल्ट जरूर लगाएं। सड़क मार्ग पर लगे विभिन्न सूचना संकेतों का पालन करें। जैसे कई बार सड़क पे होता है कि जैसे इस प्रकार से दिया जाता है, कोई एक आगे साइड में लगे होते हैं निशान, उस पे ऐसे लिखा होता है। इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पे थोड़ा सा उबड़ खाबड़ है, ऊंची नीची सड़क है। या कई बार इस प्रकार से एरो दिया जाता है कि सड़क इधर घुमाएगी पूरा। ऐसे कई बार ऐसे हो जाता है कि थोड़ा सा बड़ा मोड़ है, इस प्रकार से सारे। और कई जगह ऐसे लिखा जाता है कि कृपया धीरे चलें, घनी आबादी क्षेत्र है, या यहाँ पे क्या है पशुओं <coughs> पशुओं के दिखता है तो वहाँ पे भी लिखा जाता है। तो सभी आ, सिग्नल हो जितने भी दिए जाते हैं, जैसे रेड बत्ती है और है, इनका सभी का पालन करते हुए आपको चलना होता है ताकि आप सभी से बच सकते हैं, दुर्घटना से बच सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, समतल दर्पण के सामने रखी वस्तु के प्रतिबिंब बनने की क्रिया को समझाइए। समतल दर्पण है, उसके सामने कोई वस्तु रखी है तो देखते हैं किस प्रकार की आकृति बनती है, कैसे बनती है। यहां से यहां P, P क्या है, एक वस्तु है जो समतल दर्पण AB के सामने ऐसे दर्पण रख दिया और ये इसके नीचे रजत दर्पण की पालिश कर दी तो ये समतल दर्पण हो गया। यहाँ पे कोई P वस्तु है, ठीक है, AB के सामने है, इससे निकलने वाली प्रकाश किरणें PO और PO डैश है। एक तो PO यहाँ पे आ गई मान लेते हैं, और एक यहाँ पे आ गई PO डैश, ये दो किरणें आ गई बिंदु P से निकलने वाली, वस्तु P से निकलने वाली आपतित होती है तो ये किरणें OR और OR डैश की दिशा में परावर्तित हो जाती है। जैसे ये यहां से परावर्तित हो गई और ये यहां से परावर्तित हो गई, जो कि OR होगी और ये OR डैश होगी, ठीक है। ये परावर्तित किरणें आंख तक पहुंचती है तो P से आती हुई प्रतीत होती है। जब ये वापिस जब ये वापिस ऐसे आंख यहां से देखेंगे, आंख आंख तक जाएगी ना, ये मान लेते हैं आपकी आंख है, ठीक है, यहां से देखेंगे तो ये क्या है, P से आती हुई प्रतीत होती है, आती हुई प्रतीत होती है। जैसा कि P नीचे की तरफ बन जाता है, P जो डैश डैश में है वो नीचे की तरफ बन जाता है, ऐसे डैश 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 डैश, यहां पे मान लेते हैं P बन गया, और ये जो किरण है वो इससे आती हुई प्रतीत होगी, इससे आती हुई प्रतीत होती है। तो ये P डैश नीचे की तरफ अपने P डैश ले लिया तो P डैश वस्तु से आती हुई आपको प्रतीत होती है।
पी डैश से आती हुई प्रतीत होती है। पी डैश तथा पी वस्तु का प्रतिबिंब है। जो पी डैश है वो वस्तु का प्रतिबिंब हो गया, पी वस्तु का पी डैश प्रतिबिंब होता है। तो जैसा कि आपने डायग्राम यहाँ पे देखा है, इस प्रकार की आकृति बन जाएगी। नेक्स्ट पे चलते हैं। एक नागरिक के रूप में एक वाहन चालक के क्या कर्तव्य हैं, कोई दो लिखिए। एक नागरिक होने के नाते वाहन चालक के क्या-क्या नियम होते हैं, क्या-क्या रूल होते हैं, ये आपको बताना है। तो यातायात नियमों का पालन करना, एक नागरिक होने के नाते यातायात नियम का पालन करना होता है। अपनी सुरक्षा के साथ साथ दूसरों की सुरक्षा को भी महत्व देना, जितनी आपकी अहमियत जानता है, जितनी आपकी आ, जानता है कि मेरा जीना महत्वपूर्ण है, तो उतना ही दूसरे का जीना भी महत्वपूर्ण है। जितनी सुरक्षा आप जितनी सुरक्षा आप करता है अपने आप को बचाने की, उतनी ही सुरक्षा दूसरों को बचाने की भी करनी चाहिए। कि वो ट्रक का ड्राइवर है कि मैं तो सुरक्षित हूँ, नीचे कोई जा रहा है, फुटपाथ पे जा रहा है या कोई रोड क्रॉस कर रहा है तो उसको कुचल दूँ, ऐसा काम नहीं। अपनी सुरक्षा के साथ साथ दूसरों की भी सुरक्षा को महत्व देना उसका फर्ज बनता है, उसका दायित्व बनता है, अगर वो नागरिक है तो। जानवर है तो पता नहीं। अब देखिएगा प्रश्न संख्या 25 पे चलते हैं। सीएफसी का पूरा नाम लिखिए, इसका उपयोग कहाँ किया जाता है, इससे होने वाली एक हानि का उल्लेख कीजिए। सीएफसी का पूरा नाम क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है, सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। इसका उपयोग रेफ्रिजरेटरों एवं एयर कंडीशनर, अग्निशमन यंत्र तथा एरोसोल स्प्रे में किया जाता है। सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण ओजोन परत का ह्रास होता है, जिसे ओजोन का अवक्षय अवक्षय बोलते हैं एक तरीके से, यानी उसका क्षय हो रहा है। ओजोन के अवक्षय से पराबैंगनी जो किरण है वो अधिक मात्रा में पृथ्वी तक पहुंचती है तथा त्वचीय कैंसर हो जाती है। जहां से जैसे टेम्परेचर बढ़ने का कारण यही है कि जो ओजोन परत है उसमें छिद्र हो गए हैं, जहां से पराबैंगनी सूर्य की जो हानिकारक किरणें हैं, पराबैंगनी किरणें हैं, वो पृथ्वी तक पहुंचती है और पृथ्वी तक पहुंचती है तो वहां का तापमान बढ़ जाता है, जिससे यहाँ पे कैंसर त्वचा, जो त्वचा में जो कैंसर होने की संभावना है वो शत प्रतिशत बढ़ जाती है। ठीक है, तो ये इसके दुष्परिणाम भी हैं। वह है समय के शरीर की स्वच्छता हेतु आप किन दो बातों पे विशेष ध्यान रखेंगे, बताओ भी, बताओ, खुद बताओ ये तो। देखो समय की सुरक्षा रखनी है, शौच जाने के उपरांत साबुन से हाथ धोएंगे, नियमित अंतराल पर नाखूनों की कटाई करेंगे, काटेंगे और इसमें भरी गंदगी को बाहर फेंकेंगे, निकालेंगे। ये अपने आप को स्वस्थ रखने के दो तरीके हैं, दो ही बताए हैं, काफ़ी सारे तरीके हैं। वैसे तो स्नान करेंगे, टाइम पे स्नान भी करना चाहिए और अपने चारों ओर आसपास स्वच्छता रखनी चाहिए, जो कचरा है वो डस्टबिन में डालना चाहिए, किचन की सफाई रखनी चाहिए, जहाँ पे आप खाना पकाते हैं वहाँ साफ सुथरा होना चाहिए। ये बहुत सारी बातें होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट, प्रदूषित जल से होने वाले चार दुष्परिणाम को आपको उल्लेख करना है। दूषित जल से, प्रदूषित जल से क्या-क्या होता है ये आपको एक्सप्लेन करना है। जैसे जलीय पादपों की अधिकता से जलाशयों में रात्रि में O2 की कमी हो जाती है। जलीय पादपों की अधिकता से जल में क्या है, ऑक्सीजन की कमी आ जाती है, जिससे छोटी छोटी मछलियां तथा अन्य छोटे जीव मर जाते हैं। जैसे जल के अंदर रहने वाले मेंढक हैं या अपन बोले मछली है या कोई छोटे जीव है, वो क्यों मरते हैं कि उसके अंदर जलीय पादप अधिक होते हैं, इससे वो क्या है ऑक्सीजन का ग्रहण कर जाते हैं। जल के अंदर ऑक्सीजन की कमी आ जाती है, जिससे उनको श्वसन नहीं मिल पाता, इस कारण मछलियां मर जाती है, छोटे जलीय जीव मर जाते हैं, जिससे पानी दूषित हो जाता है। दूषित जल पीने से उदर रोग, पीलिया, हैजा, टाइफाइड आदि आदि हो जाते हैं। और तेलीय प्रदूषण के कारण मछलियों को उचित मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिलती और वे बड़ी संख्या में मरने लगती है। जब तेलीय जल, जैसे अपन कई बार क्या है, जल के अंदर तेल की मात्रा बढ़ जाती है, इसमें कोई तेल मिल जाता है जल के अंदर, तो इसके कारण क्या है उनको ऑक्सीजन नहीं मिल पाता और मछलियां बहुत बड़ी संख्या में मरने लग जाती है, जिससे पानी दूषित हो जाता है। विषाणु जीवाणु युक्त तथा नीले हरे शैवाल से युक्त प्रदूषित जल को पीने से पालतू पशुओं में अनेक रोग हो जाते हैं, जिससे पशु बीमार पड़ जाते हैं। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट है स्वच्छ भारत। स्वच्छ भारत, स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत हेतु कोई दो सुझाव लिखिए। तो स्वच्छ भारत स्वच्छ भारत हेतु सुझाव है, गीले व सूखे कचरे को अलग अलग एकत्रित किया जाना चाहिए, पॉलीथीन के उपयोग पर प्रतिबंध लगाया जाना चाहिए, कचरा डस्टबिन में डालना चाहिए। ये स्वच्छ भारत के सुझाव हैं। Is that clear? तो हमने आज की क्लास में पांचवा Model Paper किया है। क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चलिएगा स्टूडेंट, आज की क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।